मुरादाबाद आटो रिक्षा चालक वेलफेर सुसाइटी द्वारा थाना सिविल लाइन चेत्र के अंबेटकर पार्क में एक बैठक का आयोजन किया गया पैठक में आटो रिक्षा चालक वेलफेर सुसाइटी के किसनलाल ने कहा कि वर्षों से लगातर आटो रिक्षा सिंचालन में आटो रिक्षा चालक वेलफेर सुसाइटी मुरादाबाद का हर संभो पर्यास किया गया पर्तमान में कुछ समश्याओं का निस्तारण हे तुकारवाई आवशक है चिन में उत्तर पर्देश परिवहन अधिकरण द्वारा और्टो रिक्षा की आयू सीमा दिनांग 15-12-2016 को दर्श वर्ष से बढ़ा कर 15 वर्ष कर दी गई है मुरादबाद में महानगरों में चार जोन संचालन की विवस्ता की गई किन्तु पार्किंग की विवस्ता नहीं की गई इसलिए पार्किंग की विवस्ता की जाए अनता जोन विवस्ता तुरंथ ही समाप्त की जाए अवेद वहनों को एक बाहर किया जाए अन्यता वेद पर्मिट याताया त्विवस्ता के नाम पर चेकिंग करते समय निराकरन किया जाए और एस्टीये ने वर्स 2016 में उसको बढ़ाके 10 वर्स से 15 वर्स कर दिया लेकिन मुरदाबाद की आटिये में ये प्रस्ताप पास ना हो सका अब आटिये की मिटिंग में ये प्रस्ताप पास होगा कि जो आटो चालकों की दस वर्स ओवर पूली होगे थी वह बिना पर्मिट और बिना पिटनेस के होगे थे तो अब खुशी इस बात की है सभी आटो चालकों में कि पांच वर्स बढ़ने के बाद में जो करीब आटो चालक नया आटो नहीं ले सकते थे उनके लिए दो लाख रुपए थाई लाख रुपए का फरक पड़ेगा यूकि एक लाख असी हजार का आटो है इंस्सुरेंस ग्यारा हजार लगा करके लगबक सबा दो लाख रुपए के आसपास आटो रिच्छा का पड़ता है वो खर्च जो है वो गरीब आटो चालक पर बचेगा बच्ची 30 रुपए ठीक लगा करके उसको ठीक कराकर चलाएगा अपने बच्चों का फाल इसी विसे में मुरावाद महानगर में एक आटो संचालन के नई विवस्था के लिए सभी आटो चालकों ने तैय किया है यह हम में चर्चा हुई है चारो जोनों पर जोन इसलिए अब हम प्रसासनिक अधिकारियों से निवेदन करेंगे यह मैं जगे दिलाएं अगर जॉन चलाएं तो अन्यथा इन जॉनों को समाथ करते हैं इस आटी की मिटिंग में जॉन संबंदी सार्क्यों इस्टेशन के सामने की परिशानी होती थी लेकिन इस्टेशन के स इसलिए अपनी बात रखेंगें कि वो जॉनों को समाथ करते हैं